Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि November 2023 के लिए है। आज की रीडिंग स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, सो ये रीडिंग कहीं ना कहीं आपसे रेजोनेट ज़रूर होगी। अगर आप, अ, मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इस रीडिंग को आप सनराइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि अपने लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। सो आइए जानते हैं ये November का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। जनरल एनर्जीज आपकी किस तरह की रहने वाली है इस November के मंथ में। जनरल एनर्जीज आपके लिए किस तरह की होंगी, आइए जानते हैं। आइए जानते हैं स्कॉर्पियो पीपल। तो पहला कार्ड है यहाँ पर एम्परर का कार्ड है। The next card is justice का कार्ड है। The next card over here is three of pentacles का कार्ड है। The next card is king of swords का कार्ड है। The next card over here is knight of cups का कार्ड है। द नेक्स्ट इज रिन्यूअल का कार्ड है। The next card over here is, uh, five of fire का कार्ड है। The next card is five of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। स्कॉर्पियो पीपल, आप लोग इतनी बात तो बेहतर जानते होंगे कि आप एक वाटर साइन पर्सनालिटी हैं और इस पूरे मंथ में आप एक वाटर साइन पर्सनालिटी की तरह ही एक्ट करने वाले हैं। ठीक है, आपके जो बेसिक नेचर है आप उसी में ही एक्ट करेंगे, उसी तरीके से एक्ट करेंगे। देखिए, इस महीने में आपके अंदर ना इमोशंस का सैलाब उठता ही जाएगा। कभी किसी के लिए, कभी किसी के लिए, कभी आपकी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई होंगी, कभी आपको ऐसा लगेगा अपने इमोशंस को आपको किसी के सामने शो नहीं करना है क्योंकि सामने वाला पर्सन आपके इमोशंस को समझ नहीं सकता है। आप दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा डिवोटेड होंगे बट सामने से आपको उस तरह की डिवोशन नज़र नहीं आएगी। आप थोड़ा सा लोगों के साथ प्रिकॉशन से चलेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी पर यकीन नहीं कर सकते, लेकिन सच मानिए आपके अराउंड भी कुछ ऐसे लोग हैं जिन पर आप कंप्लीटली ट्रस्ट कर सकते हैं। आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन चलेगी ना इस मंथ में, वो सेफ है आपके लिए, ठीक है। आपके जो भी हिडन इमोशंस हैं उन्हें या तो पेन डाउन कर लीजिए या अपने अराउंड कोई ऐसा पर्सन ढूंढ लीजिए जिससे आप कोई बात कह सकें, ठीक है। इस मंथ में चैरिटी आपको ज़रूर करनी है और अगर आप किसी प्रॉब्लम में फंस जाते हैं तो किसी से आपको गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। ओके, यहाँ पर किंग ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस महीने में अपने इंटेलिजेंस का भरपूर इस्तेमाल कीजिएगा। दूसरों की रिस्पेक्ट करेंगे आपको भी रिस्पेक्ट मिलेगी। आपको लोगों से अच्छी एडवाइस भी इस मंथ में मिलेगी। अपने आप में आप फेयर माइंडेड रहिएगा, किसी के साथ भी इनजस्टिस करने की कोशिश मत कीजिएगा। जो आपको फील होता है वो सबके सामने खुलकर कहिएगा, अपने इमोशंस को क्लियरली कम्युनिकेट कीजिएगा, ठीक है। पर मुझे ऐसा लगता है कि आप इमोशनल होने की बजाय अपनी प्रैक्टिकल साइड लोगों को ज़्यादा दिखाएंगे, उससे लोगों की आंखों में आपकी जो इमेज है ना वो काफ़ी अफेक्ट करेगी। तो इसलिए आपको इस तरह से एक्ट नहीं करना चाहिए। अगर आप अंदर से इमोशनल हैं तो बाहर से एक बनावटी रूप में आपको किसी के सामने इस तरह से नहीं आना चाहिए। यहाँ पर फाइव ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। आपको ज़्यादा लोग सपोर्ट नहीं करने वाले हैं, बट बैक स्टैबिंग वाले लोग बहुत ज़्यादा रहेंगे। इस मंथ में आपको किसी के साथ कोई भी फैसला बनाने से पहले सोच लेना चाहिए। आपका एक गलत डिसीजन आपके बाकी फैसलों पर या बाकी प्लान्स पर पानी फेर सकता है, ठीक है। आपको लोगों के साथ मिलकर ही हैप्पी फील हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप जिनके बीच में अपने आप को बहुत सिक्योर फील कर रहे हैं, हो सकता है कि उनमें से ही कोई पर्सन ऐसा हो जो आपको बैकस्टैब कर दे, ठीक है। हर किसी को क्लीन चिट नहीं देनी है, उसके मोटिव्स को जानने की कोशिश करनी है। यहाँ पर फाइव ऑफ फायर का कार्ड है। इस मंथ में आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहने वाला है। दूसरों के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स होने ये एक बहुत ही नॉर्मल बात आपके लिए रहेगी, क्योंकि आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बाकियों से बहुत ज़्यादा डिफरेंट होगा, ठीक है। आपको ये खुद डिसाइड करना है कि जिस सिचुएशन में आप अपनी इतनी एनर्जी लगाने वाले हैं, क्या वो सिचुएशन आपकी इतनी एनर्जी डिजर्व करती है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि हाँ तो अपने लिए स्टैंड लीजिएगा और उस चीज़ के लिए फाइट कीजिएगा, और अगर नहीं तो फाइट नहीं करना है, नहीं तो उससे क्या होगा कि आप लोगों के बीच में ना चर्चा का विषय बन जाएंगे कि आप सबको डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं। इस मंथ में आपके जो एम्बिशंस है वो बहुत हाई रहने वाले हैं। यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इस महीने में घर का कोई पर्सन आपको बहुत अच्छी एडवाइस देगा, उस पर्सन की एडवाइस को सुनिएगा। और एक पर्सन आपके घर से ही होगा जो आपको डाउनफॉल की एनर्जीज की ओर लेकर जाने की कोशिश की, करेगा। तो ये फ़र्क आपको खुद बनाना है कि कौन आपकी फेवर में है, कौन पर्सन आपके अगेंस्ट है।
इस मंथ में क्वालिटी ऑफ वर्क के ऊपर फोकस करना है, क्वांटिटी ऑफ वर्क के ऊपर फोकस नहीं करना है, ठीक है। इस मंथ में अगर आप जॉब करते हैं और आपकी कोई टीम है, टीम को साथ लेकर चलना है। आपका मान सम्मान यहाँ पर बढ़ता हुआ मुझे नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर जस्टिस का कार्ड है। इस महीने में अगर आपका बहुत लंबे टाइम से कोई कोर्ट केस चल रहा है, इतना लंबा कि 8-9 साल हो गए हैं या उससे थोड़ा ज़्यादा टाइम हो गया है, तो वो कोर्ट केस आपकी फेवर में होगा, ठीक है। और अगर अभी कोई रीसेंट स्टार्ट हुआ है वो थोड़ा उलझेगा, ठीक है, उसमें आपकी फेवर में रिजल्ट्स आपको अभी नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो आप अपने बिलीफ सिस्टम पर अड़े रहिएगा, बैलेंस होकर चलना है आपको, किसी के साथ अन्याय नहीं करना, झूठ का सहारा लेंगे जीतेंगे नहीं। और अगर आप किसी ऐसी पोजीशन पर हैं जहां पर आपके लिए गए फैसले दूसरों की ज़िंदगी के ऊपर एक गहरा इम्पैक्ट डाल सकते हैं, तो सोच समझकर आपको फैसले बनाने हैं। यहाँ पर the emperor का कार्ड है। इस मंथ में आपको अपनी लाइफ का चार्ज खुद अपने हाथ में लेना है, लॉजिकली आगे की ओर बढ़ना है, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हुए आगे की ओर बढ़ना है, अपनी लाइफ को डिसिप्लिन के साथ आपको जीना है और बिना किसी रीज़न के गुस्सा नहीं करना है, क्योंकि उस गुस्से पर आप खरे नहीं उतर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि अगर आपने किसी के साथ लड़ाई झगड़ा कर लिया तो आप उस पर्सन को अपने से बिल्कुल अलग कर पाएंगे, नहीं, आप फिर दोबारा उस पर्सन के साथ बात करेंगे। लड़ाई वहां कीजिए जहां पर दोबारा आपको बुलाना ही नहीं है सामने वाले पर्सन को। तो इसलिए लड़ाई झगड़े को अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है। इस मंथ में मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको किसी से कोई इमोशनल प्रपोजल मिलेगा, ठीक है। आपको किसी से प्यार हो सकता है, किसी को आपसे प्यार हो सकता है। आपको अपनी लाइफ को लेकर मतलब इतने ज़्यादा इमोशंस कभी फील नहीं हुए थे जो अब आपको फील होने शुरू होंगे। आपके अगर रिलेशनशिप में कुछ इम्बैलेंस की एनर्जीज है तो उसके अंदर भी कुछ चेंजेस आने वाले हैं, वो हम आपकी लव लाइफ में देखेंगे, ठीक है। इस मंथ में आपको ये चीज़ रियलाइज़ होगी कि पास्ट में कुछ चीज़ें आप अगर इस तरह से करते तो वो शायद अच्छे तरीके से आपको रिजल्ट देती, तो आप पास्ट की कुछ चीज़ों को ठीक करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपको आपकी लाइफ के ऊपर एक बहुत अच्छी क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है। और आपको अपने दिल से पता होगा कि आप कहाँ गलत थे और कहाँ सही। तो एक्सेप्टेंस की एनर्जीज में भी आप मुझे आते हुए यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। सो I hope आपको आपकी general energy Scorpio people clear हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं कि ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी लव लाइफ किस तरह की होगी, आइए जानते हैं। ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। आइए जानते हैं ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का होगा स्कॉर्पियो पीपल। तो पहला कार्ड है पेज ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card is king of fire का कार्ड है। The next card over here is renewal का कार्ड है। Okay, the next card is the star का कार्ड है। The next card is four of पेंटिकल्स का कार्ड है, थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, the next is the high priestess का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। सबसे पहले हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट की स्टेट में है। देखिए, इस महीने की शुरुआत में ही आपको ये महसूस होगा कि आपके पार्टनर के साथ आपका अब दोबारा कभी कांटेक्ट हो ही नहीं सकता, आपको इस रिलेशनशिप से आगे बढ़ जाना चाहिए। ठीक है, इस रिलेशनशिप में अब कुछ नहीं बचा है। आपने अपने इस रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन आपके पार्टनर की तरफ से कुछ भी अच्छा नहीं हुआ। आप लोगों के केस में कोई घर की थर्ड पार्टी एग्जिस्ट कर रही है, उसके बारे में भी आपको कुछ नॉलेज होगी स्टार्टिंग में। लेकिन दिवाली के बाद अचानक से ना आपका पॉइंट ऑफ व्यू अपने इस रिलेशनशिप के लिए बदलेगा। आपको ऐसा लगेगा कि ये रिलेशनशिप तो मेरा अपना रिलेशनशिप है, मुझे इस रिलेशनशिप को इस तरह से छोड़कर नहीं जाना है। आप जहाँ पर पहले एकदम ही इस रिलेशनशिप पर गिव अप करने वाले थे, वहीं पर अब आप इस रिलेशनशिप को रीबिल्ड करने की अपने तरीके से कोशिश करेंगे और आप यूनिडायरेक्शनल होकर इस रिलेशनशिप को रीन्यू करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आप अपने पार्टनर से डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं करने वाले हैं, लॉजिकल तरीके से आप आगे की ओर मूव करेंगे और आपको ये भी पता लगेगा कि कौन है वो लोग जो आपके इस रिलेशनशिप में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स खड़ी कर रहे हैं। आप इस रिलेशनशिप में जो पुरानी चीज़ें हो गई हैं उन्हें let go खुद से करेंगे, ठीक है, और इस रिलेशनशिप को अपने तरीके से रीन्यू करने की पूरी कोशिश करेंगे, जिसमें सफल होने के आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। और किसी भी घर के पर्सन पर अपने रिलेशनशिप के रिगार्ड में यकीन मत कीजिएगा, ओके, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इस रिलेशनशिप पर मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि आपको गिव अप नहीं करना चाहिए, आप खुद ही नहीं करने वाले हैं। पहले आप उसी तरह की एनर्जीज में होंगे, फिर बाद में आप खुद ही गिव अप नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये है आपके लिए एनर्जी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में हैं। इस मंथ में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ना आपके इमोशंस को समझ नहीं रहे हैं। आपके पार्टनर घर के किसी पर्सन की बात सुन रहे हैं, उस पर्सन के इन्फ्लुएंस में आ गए हैं। आपको ऐसा लगेगा कि मैं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को क्यों कॉम्प्रोमाइज़ करूं, मुझे अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, ये रिश्ता मेरे मुझे ही थोड़ी ना निभाना है, सामने वाले पर्सन को भी उतनी समझ होनी चाहिए। ऐसी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट दिवाली तक चलेंगी और आप ना अपने पार्टनर के साथ उतने अच्छे कम्युनिकेशन टर्म्स में भी नहीं रहेंगे। आप अपने पार्टनर के साथ खुलकर बात नहीं कर पाएंगे। आप अपने पार्टनर को अगर कुछ समझाने की कोशिश करेंगे वो समझेंगे भी नहीं। लेकिन आफ्टर दिवाली आपके इस रिलेशनशिप के अंदर कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेस आएंगे। आपको ऐसा लगेगा कि अब आपके पार्टनर ना इस रिलेशनशिप में कुछ इनपुट्स डालने की कोशिश कर रहे हैं।
आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को डिफेंड करने की बजाय इस थर्ड पार्टी से ऑफेंडेड हो रहे हैं, इस थर्ड पार्टी को जवाब दे रहे हैं। तो वो चीज़ आपके अंदर ना इस रिलेशनशिप को लेकर कॉन्फिडेंस भरेगी। उस टाइम पर आपको अपने पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके पार्टनर इतने समझदार हैं कि वो चीज़ों को किस तरह से टैकल करें, ये डिसीजन वो खुद बना सकते हैं, ठीक है। तो आपको इस चीज़ में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। आपके पार्टनर अगर इस रिलेशनशिप के लिए एफर्ट्स लगाते हैं तो उन्हें उतना टाइम और उतनी स्पेस ज़रूर दीजिएगा। ओके, तो ये थी आपके लिए एनर्जीज। अब हम बात करते हैं जो लोग सिंगल हैं आपके लिए किस तरह का ये महीना रहने वाला है। देखिए, कोई पास से पर्सन आपसे कनेक्ट करेगा, ठीक है। इस पर्सन को आप पहले से जानते हैं, आपने एज अ फ्रेंड इस पर्सन के साथ कुछ टाइम स्पेंड किया होगा, इस पर्सन को आपके बेसिक नेचर का पता है। आपका शायद इस पर्सन के साथ क्रश भी हो सकता है, पास्ट में था कभी, लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ कि सब चीज़ें डिसॉल्व हो गई। अब अचानक से इस पर्सन का दोबारा से आपकी लाइफ में आना लिखा है और इस पर्सन के साथ आप पिछली चीज़ों को डिस्कस करना पसंद नहीं करेंगे, बट इस पर्सन की अपनी कोशिश होगी कि पास्ट में जो कुछ भी आप दोनों के बीच में हुआ, ये पर्सन उस चीज़ को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, तो उन्हें करने दीजिएगा, ठीक है। और ये पर्सन आपको ये भी बताएंगे कि उनकी लाइफ के अंदर ना उनकी फैमिली में से कोई पर्सन है जिसका बहुत ज़्यादा कंट्रोल है, पहले भी जो कुछ भी हुआ फैमिली के किसी पर्सन की वजह से हुआ, तो उनकी बात को सुनिएगा, उस चीज़ पर कुछ आपको रिएक्शंस देने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद इनके लिए थोड़ा-थोड़ा पॉजिटिव होना शुरू हो जाएंगे। इस तरह की एनर्जीज भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। और ये जो पर्सन है इनके ज़ोडिएक साइन हो सकते हैं कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस। ओके, इस मंथ में रिलेशनशिप की एक नींव रखी जा सकती है, बट मैं ये नहीं कहूँगी कि ये रिलेशनशिप बन जाएगा। ओके, सो I hope आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी स्कॉर्पियो पीपल। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस मंथ में आपके करियर की एनर्जीज किस तरह की होंगी, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का होगा। आइए जानते हैं स्कॉर्पियो पीपल, नवंबर का महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। The next card है किंग ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। Then is ace of pentacles का कार्ड है। सेवन ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर। The next card is ten of pentacles का कार्ड है। क्वीन ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर। The next card is three of fire का कार्ड है and bottom of the deck पर द हाई प्रिस्टेस का कार्ड है यहाँ पर।
स्कॉर्पियो पीपल, अगर मैं बात करूं आपके करियर की तो इस मंथ में आपके करियर में मुझे बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है। आपका करियर ग्रो करने वाला है। आपके करियर के अंदर कुछ अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी थी जिनमें पास्ट में तो आपने बहुत मेहनत की लेकिन आप ग्रैब नहीं कर पाए। इस मंथ में आपको वो अपॉर्चुनिटीज़ ज़रूर मिलेंगी। ठीक है, आप अपने करियर में एक एडवांसमेंट ज़रूर देखेंगे। इस मंथ में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि अगर आप कोई बिजनेस नया स्टार्ट करना चाहते हैं या नई जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं, बिल्कुल आपको वो जॉब मिलेगी, आपकी ड्रीम जॉब हो सकती है। ठीक है, कुछ ऐसा काम जिसके साथ आपके इमोशंस जुड़े हुए हैं वो काम आप कर सकते हैं। इस मंथ में करियर के रिगार्ड में आपको जो भी फैसले लेने हैं फ्यूचर को दिमाग में रखकर लेने हैं और अपनी इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करना है। किसी के कहने पर आपको किसी भी तरीके का कोई गलत डिसीजन नहीं बनाना है। इस महीने में अपने लिए स्टैंड लेना आपका बेहद ज़रूरी है। ठीक है, और अगर आप किसी हायर अथॉरिटी को चैलेंज करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, लेकिन आपके पास अच्छे एविडेंसेस होने चाहिए। अगर आपको किसी हायर अथॉरिटी के पर्सन से बात करनी है, अपनी कंपनी में करनी है, तो आपके पास अच्छे पॉइंट्स होने चाहिए, तभी आप बात कर सकते हैं। इस मंथ में आप करियर में कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं रहने वाले हैं। यूनिडायरेक्शनल होकर मुझे आप आगे की ओर बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इस मंथ में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि अपने करियर को लेकर ना आप शो ऑफ भी करने वाले हैं। ये चीज़ मत कीजिएगा, नहीं तो इम्बैलेंस की एनर्जीज कब आपकी तरफ को चलनी शुरू हो जाएंगे आपको समझ भी नहीं आएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। द अदर थिंग, आपको अपने करियर को लेकर इनसिक्योरिटी भी फील नहीं करनी है, क्योंकि अगर आपने इनसिक्योरिटी फील की तो आप इस इनसिक्योरिटी को खुद मैनिफेस्ट कर बैठेंगे। तो ये चीज़ भी आपको नहीं करनी है। आपके करियर में सब चीज़ें बहुत स्मूथ चलने वाली हैं, पॉजिटिव होकर आगे की ओर बढ़ना है। कोई भी नया कदम उठाने से पहले आपको इतना ज़्यादा ओवर थिंक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जो भी कदम उठाएंगे वो बिल्कुल ठीक होगा। अचानक से जब चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाती है तो मन में बहुत सारे सवाल भी उठते हैं कि ये सच में ठीक हो रही हैं या फिर आपको वैसे ही लग रहा है। करियर आपका सच में अच्छा हो रहा है, तो इस एनर्जी को एक्सेप्ट करना है, इस एनर्जी को रिटेलिएट नहीं करना है। ओके, तो ये एनर्जीज हैं यहाँ पर आपके लिए। सो आई होप आपको आपके करियर की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अगर आप कोई बड़ा फैसला आप बनाना चाहते हैं तो वो आप बना सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने करियर में जैसे कि कुछ बिजनेस जैसा कुछ स्टार्ट करना है तो लॉन्ग टर्म के बारे में सोचकर स्टार्ट कीजिएगा। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम बात करते हैं ये मंथ आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस मंथ में आपकी हेल्थ किस तरह की होगी, आइए जानते हैं।
स्कॉर्पियो पीपल, इस मंथ में आपकी हेल्थ किस तरह की रहने वाली है, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का होगा। तो पहला कार्ड है किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, यहाँ पर किंग ऑफ फायर का कार्ड है, then is four of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर एस ऑफ कप्स का कार्ड है। हेल्थ को लेकर थोड़ा सा मुझे यहाँ पर चीज़ें प्रॉब्लमेटिक नज़र आ रही हैं। स्कॉर्पियो पीपल, आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं ना वो जनरली मेंटल टेंशन्स की वजह से ज़्यादा डेवलप होती हैं। आप एंशियस फील करना शुरू करते हैं, आप डिप्रेस फील करना शुरू करते हैं। अपनी लाइफ में अगर मोटिवेटेड होकर आगे की ओर बढ़ेंगे ना और इतना ज़्यादा ओवर थिंक नहीं करेंगे तो हेल्थ के ऊपर किसी भी तरीके का कोई नकारात्मक इफेक्ट नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा अपने लिए वक्त निकालना है, मेडिटेशन करनी है, दवाइयों पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। मेडिटेशन कीजिए, मेडिटेशन से आपको रिलैक्स्ड फील होगा, आपकी हेल्थ के अंदर इम्प्रूवमेंट होगी। एंशियस होकर, परेशान होकर डिसीजंस बना रहे हैं, ये भी करना है वो भी करना है, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में चल रही हैं, तो उससे हेल्थ डिटेरियोरेट हो सकती है। अपने इमोशंस को थोड़ा सा कंट्रोल आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग का टाइम ये नवंबर का महीना है आपके लिए। तो हेल्थ पर अगर नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा तो वो आपकी ही अपनी किसी गलती की वजह से आने वाला है। एक बात का ध्यान रखिएगा, रात के टाइम पर आपको ठंडी चीज़ों का सेवन नहीं करना, उससे आपकी हेल्थ खराब हो सकती है, ठीक है। सो I hope आपको ये एनर्जी भी क्लियर हो गई होगी। आइए अब हम जानते हैं जो लोग फ्यूचर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो अपना ड्रीम हाउस बनाना चाहते हैं, आपके लिए ये एनर्जीज किस तरह की रहने वाली हैं। क्या आप इस मंथ में फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या आपको इस मंथ में अपना ड्रीम हाउस बनाना चाहिए? स्कॉर्पियो पीपल, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है क्वीन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, the next is page of swords का कार्ड है, then is nine of fire का कार्ड है, एस ऑफ कप्स का कार्ड है, the next card is queen of cups का कार्ड है, the next card is eight of cups का कार्ड है, the next card is ten of fire का कार्ड है and bottom of the deck पर किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। देखिए, जो लोग इस मंथ में फ्यूचर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप अपने एक्सपीरियंस से कर सकते हैं। मतलब आपने पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें एक्सपीरियंस की होंगी, उन्हें रिव्यू कीजिए, कहाँ पर आपसे गलती हुई थी, कहाँ पर आपके सही डिसीजंस थे। अपने लॉजिक्स के अकॉर्डिंग आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। इमोशनल होकर किसी की बातों में आकर कहीं पर भी इन्वेस्ट करने की कोशिश मत कीजिएगा। और जहाँ पर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं वो चीज़ अपने तक आपको रखनी है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना इस चीज़ को लेकर। अगर छोटा अमाउंट भी इन्वेस्ट करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं भी करना चाहते हैं तो भी कोई ऐसी, मतलब आपको किसी ने आपके ऊपर कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको इन्वेस्ट करना ही करना है, ठीक है। आपके ऊपर किसी ने कोई पाबंदी नहीं लगा दी है या आपको मजबूर नहीं कोई कर रहा है कि आपको इन्वेस्ट करना है। नहीं भी करना चाहते हैं तो मत कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर करना चाहते हैं तो स्ट्रेस लेकर नहीं करना है। अपने पास्ट के एक्सपीरियंसेस को मद्देनज़र नक-, रखते हुए आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। और आप एफडी तो वैसे ही खोल सकते हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर क्रिप्टो में कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट में कर रहे हैं, सोच समझ कर कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कीजिएगा। ओके, ये एनर्जीज है आपके लिए। अब हम बात करते हैं कि अगर आप अपना घर बनाना चाहते हैं इस मंथ में डेफिनेटली आप अपना घर बना सकते हैं। आप कोई लैंड लेकर रखना चाहते हैं आप लेकर रख सकते हैं। अगर आप कोई बना बनाया फ्लैट लेना चाहते हैं, बना बनाया घर लेना चाहते हैं, वो भी आप ले सकते हैं। कोई शॉप लेना चाहते हैं, गैराज लेना चाहते हैं, आप ले सकते हैं। उसमें भी कोशिश कीजिएगा जो आपके फैमिली के मेम्बर्स हों वही इन्वॉल्व हों, बाहर के लोगों को उस चीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व करने की आपको ज़रूरत नहीं है। ओके, सो आई होप आपको इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग की एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं कि जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं स्कॉर्पियो पीपल या कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा। स्कॉर्पियो पीपल, ये महीना आपके लिए किस तरह का रहने वाला है। यहाँ पर रिन्यूअल का कार्ड है, the next is ten of fire का कार्ड है, the next card is knight of cups का कार्ड है, द स्टार का कार्ड है यहाँ पर, the next card over here is three of swords का कार्ड है, then is five of cups का कार्ड है, the next card over here is knight of swords का कार्ड है एंड यहाँ पर है सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। देखिए, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, बर्डन लेकर पढ़ाई करेंगे कुछ हासिल नहीं होगा। पढ़ाई उतनी कीजिए जितने में आपकी हेल्थ खराब ना हो। पास्ट के डर को अपने साथ लेकर पढ़ाई करने से कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है। इस मंथ में हंड्रेड परसेंट अगर मेहनत करेंगे तो आपको एट्टी परसेंट का मतलब रिवॉर्ड मिलेगा। आपको ऐसा भी फील होगा कि आप मेहनत तो बहुत ज़्यादा करते जा रहे हैं लेकिन आपको फल नहीं मिलने वाला है। पास्ट की चीज़ों को पास्ट में ही रहने दीजिएगा। अपने तरीकों में बदलाव लेकर आइए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, फल की इच्छा मत कीजिए। यहाँ पर अगर आप कुछ चीज़ें लक पर छोड़ने वाले हैं कि ईश्वर आपको सपोर्ट कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आपका ड्रीम है, आपका ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक हो जाए तो उस ड्रीम को पूरा करने के लिए मेहनत आपको ही करनी होगी। अपने पढ़ाई को लेकर डिफेंसिव रहिए, पैशनेट रहिए, फोकस्ड रहिए। आपको दिन में टाइम मिलता है दिन में पढ़ाई कीजिए, रात को टाइम मिलता है रात को पढ़ाई कीजिए। नेगेटिव चीज़ों से दूर रहिए, नेगेटिव लोगों से दूर रहिए, जो लोग आपको डीमोरलाइज करते हैं उन लोगों से दूर रहिए। आप अपनी मेहनत का फल इस मंथ में देख पाएंगे, लेकिन मेहनत हंड्रेड परसेंट करनी पड़ेगी। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी।
स्कॉर्पियो पीपल, आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। What should be your mode of action, Scorpio people? What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए? आइए जानते हैं। What should be your mode of action, Scorpio people? तो पहला कार्ड है यहाँ पर मदर मैरी का कार्ड है। The next card over here is, यहाँ पर कॉल टू एक्शन का कार्ड है, लाइफ फोर्स का कार्ड है। The next card is heart awakening का कार्ड है। The next card over here is dharma unfolding का कार्ड है। And bottom of the deck पर एक्सपीरियंसिंग ग्रेस का कार्ड है। इस महीने में अपने कर्मों पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा, बिकॉज आपके कर्मों का फल आपको साथ-साथ मिलेगा। गलत कर्मा क्रिएट करने की कोशिश मत कीजिएगा। कुछ कर्मास आपके अकॉर्डिंग ऐसे होते हैं कि हाँ सही है, लेकिन दूसरे को वो नुकसान पहुंचाते हैं। अगर आपने ऐसा कोई भी कर्मा क्रिएट किया तो इस मंथ में आपकी जो भी पॉजिटिव एनर्जीज है उसका पॉजिटिव इफेक्ट आपको नहीं मिलने वाला है। इस मंथ में आप सही कर्मा क्रिएट कीजिएगा, अपनी लाइफ का चार्ज अपने हाथ में लीजिएगा और जो आप दुनिया को साबित करना चाहते हैं ना वो अपने एक्शन से साबित करना है, बातों से साबित नहीं करना है। और सैटरडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। इस मंथ में आपको किसी के सामने ये साबित करने की ज़रूरत नहीं है कि आप सही हैं, आपको खुद से पता होना चाहिए कि आप सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। अपने लिए शांति का चुनाव कीजिएगा। जो शक्ति तत्व हैं यूनिवर्स के, वहाँ से आपको हीलिंग मिलती हुई नजर आ रही है अगर आप अपने लिए शांति का चुनाव करेंगे। अगर किसी और की ज़िंदगी में भी अशांति फैलाएंगे तो भी ये हीलिंग आपको रिसीव नहीं होगी। लाइफ फोर्स का कार्ड है। इस मंथ में आपको अपनी ज़िंदगी को जिंदा दिली से जीना है, ठीक है। ये नहीं कि ज़िंदगी मिली है हम काट रहे हैं, काटनी नहीं है, जीनी है, ठीक है। तो अपनी लाइफ फोर्स को पहचानने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर हार्ट अवेकनिंग का कार्ड है। आपको अपने आप को एक्सेप्टेंस की एनर्जीज में रखना है। डिवाइन आपको कुछ दे रहे हैं तो उसे एक्सेप्ट करना है, क्वेश्चन नहीं करना है। इस मंथ में गिव एंड रिसीव बैलेंस में होगा। और ये जो आपका रास्ता है ना इस मंथ में, वो कोई इतना आसान रास्ता नहीं है। आप जिस रास्ते पर चलेंगे उसमें बहुत सारी कठिनाइयाँ आएंगी। आपके पास दो ऑप्शंस होंगे, आप सही रास्ते पर चल सकते हैं, आप गलत रास्ते पर चल सकते हैं। आपको सही रास्ते का चुनाव करना है क्योंकि धर्म का रास्ता ही आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएगा। और थर्सडे की एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। यहाँ पर एक्सपीरियंसिंग ग्रेस का कार्ड है।
देखिए, जो भी ईश्वर ने आपको दिया है ना, वो ज़रूरतमंद के साथ शेयर करना आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होगा। चाहे वो आपका थॉट प्रोसेस है, चाहे वो आपके पैसे हैं, चाहे और किसी तरीके की हेल्प है। दूसरों को इंस्पायर कीजिएगा, किसी को डीमोटिवेट करेंगे आपको आपकी ज़िंदगी के अंदर भी डीमोटिवेशन वाली एनर्जीज एक्सपीरियंस होंगी। ओके, सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन क्लियर हो गया होगा। थर्सडे और सैटरडे की एंजलिक गाइडेंस पे मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। ओके, सो आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए स्कॉर्पियो पीपल। आइए जानते हैं इस मंथ में डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए स्कॉर्पियो पीपल। आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर वॉयेज ऑफ द हार्ट का कार्ड है। The next card is regenerating rain का कार्ड है। The next card over here is unknown territory का कार्ड है। The next card over here is joy and delight का कार्ड है। The next card over here is cleansing waters का कार्ड है। And bottom of the deck पर पैशन एंड प्लेजर का कार्ड है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि प्यार आपसे फ्लो होता है और आप तक फ्लो होता है। जिस तरह की पॉजिटिव वाइब्रेशंस आप यूनिवर्स की तरफ को डायरेक्ट करेंगे वैसे ही एनर्जीज आपको मिलेंगी। यूनिवर्स के साथ अगर आपकी नाराज़गी चलती रहेगी तो पॉजिटिव एनर्जीज जो आपकी तरफ आएंगी वो भी आपके ऑरा के साथ क्लैश करके वापस चली जाएंगी। तो इसलिए अपने आप को थोड़ा सा सॉफ्ट बनाइए, थोड़ा सा विनम्र बनाइए, ठीक है। ये गाइडेंस देना चाहते हैं डिवाइन आपको। रिजेनरेटिंग रेन का कार्ड है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं जो भी आपके पास्ट में हुआ उसे क्लियर कीजिए, अपने प्रेजेंट को हील कीजिए ताकि आप एक बेहतर फ्यूचर का निर्माण कर पाएं। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अपने जो वाइब्रेंट लाइफ फोर्स है उसे एक्टिवेट कीजिए। जो पास्ट में हो गया उसे क्लीन करना है आपको। जिंदगी को एक नए तरीके से अब आपको जीना है। बहुत जल्द आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां होंगी। अपने दिल को खोलिए। जो भी चैलेंजेस का सामना आपने किया है वो इस वजह से किया है क्योंकि डिवाइन आपको किसी पर्टिकुलर जगह पर पहुंचाना चाहते थे और अब आप वहां पर पहुंच जाएंगे। ये ब्लेसिंग है डिवाइन की आपके लिए। इस मंथ में अपने दिल के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। क्वेश्चंस नहीं करने हैं यूनिवर्स को। यहाँ पर पैशन एंड प्लेजर का कार्ड है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि बहुत जल्द आपको अपने जीवन में पैशन के साथ जीने का मौका भी मिलेगा और हर एक चीज़ आप इंजॉय कर पाएंगे लाइफ की। Okay, so I hope Scorpio people आज की एनर्जीज, आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा। अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also.
अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.